हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने वाले हैं एक chapter, that is chapter number 6, molecular basis of inheritance. ये चैप्टर बच्चों को काफ़ी दिक्कत आती है इस चैप्टर में और समझने में भी काफ़ी परेशानी होती है। और दूसरी बात, ये चैप्टर वेटेज वाइज अगर बात करूँ तो हमारा काफ़ी बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी है, बाकी समझना इस चैप्टर को बहुत आसान है। इस चैप्टर का जो जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन का वेटेज है बोर्ड एग्जामिनेशन में वो 18 मार्क्स का है। और अगर नीट की बात करूं तो नीट में 6% का जो वेटेज है ये इंडिविजुअल चैप्टर रखता है। तो दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैप्टर काफ़ी डिफिकल्ट होने वाला है। अब यहां पे ये चैप्टर के नाम में ही इसकी बहुत सारी चीजें बताई गई हैं। जैसे यहां पे लिखा हुआ है क्या, molecular basis of inheritance. Inheritance तो आप लोग जानते हो कि वो प्रोसेस जिससे जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट होती है या कैरेक्टर ट्रांसमिट होते हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, उस प्रोसेस को हम लोग इनहेरिटेंस कहते हैं। तो यहां पे हमें क्या बात करनी है, उन बेसिस की या उन मॉलिक्यूलर बेसिस की जिसकी वजह से इनहेरिटेंस होता है। तो हम सब लोग जानते हैं कि इनहेरिटेंस होता है जनरली डीएनए की वजह से। अब डीएनए को हम लोग जेनेटिक मटेरियल कह देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे ही ऑर्गेनिज्म में डीएनए एक्ट करता है एज अ जेनेटिक मटेरियल। कुछ वायरसेस के एक्सेप्शनल केस हैं जहां पे RNA as a genetic material work करेगा। अब हम लोग उन स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं जो इस टॉपिक से रिलेटेड हैं, और उसे शुरू, शुरू करने से पहले मैं कुछ टॉपिक्स लिख रहा हूं जो इस चैप्टर के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे वो है आपका डीएनए का स्ट्रक्चर। इस स्ट्रक्चर के अंदर आप सारी चीजें पढ़ोगे। यहां पे न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर पढ़ा जाएगा। इसके अंदर हम ये देखेंगे कि किस तरीके से प्यूरिन्स और पिरिमिडिन्स होते हैं, उनके बीच में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, पेंटोज शुगर क्या होती है, फॉस्फेट यहाँ पे क्या कर रहा होता है। तो उन सबको हम लोग यहाँ पे स्ट्रक्चर के अंदर पढ़ेंगे। फिर देखेंगे कि जो डबल हेलिकल मॉडल है वो किसने दिया, कैसे दिया, इसकी हिस्ट्री क्या है।
उसके अलावा उस एक बेस, एक हेलिक्स के अंदर कितने बेस पेयर्स होते हैं, चारगाफ रूल क्या है, ये सारी चीजें हमें इन टॉपिक्स के अंदर कवर करनी है। तो जैसे ही जब ये टॉपिक खत्म हो रहा होगा तो उसके बाद हमारा एक टॉपिक चालू हो जाएगा, that is packaging of DNA, that is packaging of genetic material. फिर यहाँ पे हम लोग हिस्टोन प्रोटीन्स के बारे में पढ़ेंगे, यूकैरियोटिक एंड प्रोकैरियोटिक जो पैकेजिंग होती है वो देखी जानी है। फिर यहाँ पे यूक्रोमेटिन हेट्रोक्रोमेटिन में क्या डिफरेंस होता है, आपका न्यूक्लियोसोम क्या है, वो सारी चीजें हम लोग इस, इस टॉपिक के अंदर कवर करेंगे। फिर उसके बाद हमारा एक टॉपिक स्टार्ट होगा, क्योंकि देखिए जनरली पहले क्या था कि सब लोग अपने अपने हिसाब से हाइपोथेसिस देते थे। कोई कहता था कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, कुछ कहते थे आरएनए जेनेटिक मटेरियल है, किसी का कहना था प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल है, एग्जैक्ट किसी को नहीं पता था। तो इस चीज को प्रूव करने के लिए, इस चीज को प्रूव करने के लिए एक सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट हमें पढ़नी होगी। तो यहाँ पे उस टॉपिक को कहा जाता है search of genetic material, search of genetic material. अब सर्च ऑफ जेनेटिक मटेरियल में सबसे पहला जो एक्सपेरिमेंट इस कड़ी के अंदर आने वाला है वो है आपका Griffith experiment. Griffith experiment, Griffith experiment से कुछ प्रूव नहीं हुआ था, तो फिर इसकी बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन की गई थी। तो बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन को तीन अलग-अलग वैज्ञानिक थे, जब इसकी बात करेंगे तब हम बात इसको ढंग से पढ़ा जाएँगे। तो बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन होने के बाद यहाँ पे भी चीजें क्लियर नहीं थी, तो एक हर्षे एंड चेज नाम का ब्लेंडर्स एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया। फिर हर्षे एंड चेज एक्सपेरिमेंट के बाद हमारा ये प्रूव हो पाया कि डीएनए एक्ट करता है जेनेटिक मटेरियल के तौर पे। फिर हमें पढ़ना है क्या, आपका सेंट्रल डॉगमा। सेंट्रल डॉगमा के अंदर हम लोग सारे प्रोसेस को पढ़ेंगे। इसे किसने दिया था, डीएनए से अगर डीएनए बनता है तो उसे रेप्लिकेशन कहते हैं, डीएनए से आरएनए बनता है तो उसे ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, और आरएनए से अगर प्रोटीन बनती है तो उसे ट्रांसलेशन कहते हैं। उस सबको उसमें पढ़ा जाएगा। अब उसमें ही सारे मैकेनिज्म कौन-कौन से, सबसे पहला हमें पढ़ना है रेप्लिकेशन।
तो जब रेप्लिकेशन पढ़ा जाएगा तो रेप्लिकेशन हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले ही इसके अंदर एक टॉपिक आ जाएगा, वो है semi conservative, semi conservative nature of DNA replication. अब वो जो सेमी कंजर्वेटिव नेचर है डीएनए रेप्लिकेशन का, उसे प्रूव करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसका नाम है मेसेल्सन एंड स्टाल एक्सपेरिमेंट। तो वो हम रेप्लिकेशन के साथ ही पढ़ते हैं क्योंकि रेप्लिकेशन को ही सेमी कंजर्वेटिव प्रूव करने के लिए वो एक्सपेरिमेंट किया गया। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो पढ़ा जाएगा वो है मेसेल्सन एंड स्टाल एक्सपेरिमेंट। फिर जैसे ही रेप्लिकेशन हमारा खत्म होगा तो एक टॉपिक चालू होगा इसके बाद जिसे कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन। काफी बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। ट्रांसक्रिप्शन जैसे ही खत्म होगा इसके बाद एक पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग नाम का मैकेनिज्म है, वो किया जाता है। वो जो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मैकेनिज्म है उसमें क्या होता है कि जहाँ ये जो ट्रांसक्रिप्शन होता है, यहाँ पे जो आरएनए तैयार होता है वो कंप्लीट आरएनए नहीं होता, उसे आप प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट कहते हो। तो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट को एक कंप्लीट एमआरएनए के कर, बनाने के लिए पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग करनी बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो टॉपिक है वो होगा पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग। अब क्या होगा, जैसे ही पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग या पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन शुरू होगा, ये खत्म होने वाला होगा, तो उसके बाद ही एक टॉपिक हमारा शुरू हो जाएगा, that is type of RNA polymerase, type of RNA polymerase, और दूसरा हमारा टाइप ऑफ आरएनए। तो यहाँ तक टॉपिक हो जाने के बाद क्या होगा कि अब एक टॉपिक शुरू हो जाएगा जो ट्रांसलेशन को इन, एक ट्रांसलेशन का इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है ना, वो तो आपको जब टाइप ऑफ आरएनए पढ़ा रहा हूँगा तभी मिल जाएगा कि ट्रांसलेशन किस तरीके से होता है, उसमें आरएनए जो type of two different type of RNAs हैं उनका क्या इन्वॉल्वमेंट है, वो सब आपको यहीं पे पता चल जाएगा। अब यहाँ पे जो टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग वो है क्या, आपका जेनेटिक कोड। अब जेनेटिक कोड जैसे ही खत्म होगा हमारा ट्रांसलेशन स्टार्ट हो जाएगा।
ट्रांसलेशन कंप्लीट होने के बाद मतलब प्रोटीन सिंथेसिस होना, वो सब यहाँ पे हो गया। अब ट्रांसलेशन जैसे ही खत्म होगा, हमारा एक नया, बिल्कुल नया फ्रेश टॉपिक, बिल्कुल जो इससे रिलेट नहीं करता, that is regulation of gene expression, वो स्टार्ट होगा। इसमें हम लोग ओपेरॉन मॉडल को पढ़ेंगे और उसके बाद जैसे ही जीन एक्सप्रेशन खत्म होगा, एक हमारा टॉपिक स्टार्ट होगा जिसे कहते हैं हम लोग human genome project, that is called human genome project, वो स्टार्ट करेंगे। एंड फाइनल जो टॉपिक है इस चैप्टर का, that is DNA finger printing. तो ये सारे टॉपिक्स हम इस चैप्टर के अंदर कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए, टॉपिक पढ़ते रहेंगे, उसके साथ आए हुए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी हम साथ में सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं किस तरीके से डीएनए का स्ट्रक्चर होता है और जेनेटिक मटेरियल की जो मोनोमरिक यूनिट है दैट इज न्यूक्लियोटाइड, वो किस तरीके से पॉलीमराइजेशन करके एक पूरी डीएनए की चेन को फॉर्म करती है। अब जेनेटिक मटेरियल के तौर पे कौन-कौन काम करेगा, तो सबसे पहला जनरली जो most of the living organism के अंदर जेनेटिक मटेरियल है वो है डीएनए, और कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं जहां पे RNA as a genetic material के तौर पे वर्क करता है। अब ये जो डीएनए है, मैंने क्या लिखा, in most of the organism and RNA is present as genetic material in few viruses. अब देखिए जो डीएनए है इसको फॉर्म करने के लिए जो इसकी मोनोमरिक यूनिट है वो होते हैं हमारे न्यूक्लियोटाइड।
अब इस बात को शुरू करने से पहले इन दोनों के बीच में बहुत हल्का फुल्का सा डिफरेंस है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए, डीएनए जेनेटिक मटेरियल के तौर पे काम तो करता है, लेकिन जो इस अर्थ पे सबसे पहला जेनेटिक मटेरियल था वो हमारा आरएनए था। अब ज़्यादातर ऑर्गेनिज्म के अंदर डीएनए जेनेटिक मटेरियल के तौर पे काम क्यों करता है? क्योंकि डीएनए स्ट्रक्चरली भी और केमिकली भी ज़्यादा स्टेबल होता है। क्यों आती है स्टेबिलिटी, अभी देखेंगे। देखिए, तो यहाँ पे जो सबसे बेसिक यूनिट होती है जो एक nucleic acid that is DNA इसको फॉर्म करती है, वो है हमारी न्यूक्लियोटाइड। अब न्यूक्लियोटाइड के तीन हिस्से हैं। पहला हिस्सा है पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर, दूसरा है फॉस्फेट और तीसरा है हमारा जिसे कहते हैं हम लोग नाइट्रोजनस बेस। अब नाइट्रोजनस बेस जो होता है इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एक है हमारे प्यूरिन जो कि नाइन मेंबर्ड रिंग होंगे, और दूसरे होते हैं हमारे पिरिमिडीन्स जो सिक्स मेंबर्ड रिंग होते हैं। इनमें देखिए ये टू रिंग स्ट्रक्चर है, दो रिंग लगी होती है यहाँ पे, एक कंप्लीट रिंग होती है, एक आधी रिंग होती है, और यहाँ पे केवल एक ही रिंग होती है। और इसमें जो नाइट्रोजन है वो हमारी पोजीशन पे लगा रहता है वन, थ्री, सेवन और नाइन, ये चार पोजीशन है जिसपे नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। और पिरिमिडीन्स में केवल दो पोजीशन है, फर्स्ट एंड थर्ड, जहां पे नाइट्रोजन प्रेजेंट होगा। और हमने प्यूरिन्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, एक है adenine and second one is guanine. And pyrimidine हमारे दो कैटेगरी में डिवाइडेड है, एक साइटोसिन, दूसरा थाइमीन।
और आरएनए में थाइमिन नहीं होता, तो इसीलिए थाइमिन केवल डीएनए के केस में मौजूद होगा। जो आरएनए है वहाँ पे थाइमिन की रिप्लेस करता है कौन? यूरेसिल। तो मैंने जो आपको अभी बताया, जो प्यूरिन होते हैं वो डबल रिंग स्ट्रक्चर होता है इनका। तो किस तरीके से है? इस तरीके से एक कंप्लीट रिंग होती है और एक इस तरीके से हमारी हाफ रिंग मौजूद होती है। इनकी नंबरिंग कर दे तो फर्स्ट यहाँ पे होगा, सेकंड पोजीशन, ये थर्ड पोजीशन, थर्ड पे और नाइट्रोजन लगा है, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स्थ, उसके बाद यहाँ पे सेवेंथ, सेवेंथ पोजीशन पे और हमारा नाइट्रोजन लगा रहता है, और यहाँ पे ये एट्थ हो गई और नाइन्थ पोजीशन। तो यहाँ पे first position, second position, seventh and ninth position, जहाँ पे हमारा नाइट्रोजन मौजूद होगा। अब जो पिरिमिडीन है, पिरिमिडीन के अंदर नाइट्रोजन लगा होता है केवल फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पे, ठीक है। तो आप कहीं से भी नंबरिंग चालू कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे फर्स्ट यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, ये सेकंड है, ये third, fourth and fifth and sixth. तो फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पे यहाँ पे नाइट्रोजन मौजूद होगा। इस तरीके के सवाल बोर्ड में नहीं पूछे जाते, हालाँकि नीट में पूछे जाते हैं कि प्यूरिन में नाइट्रोजन कौन-कौन सी, अ, पोजीशन पे मौजूद है, तो आपको वहाँ पे जवाब देना होगा 1379, और इसी तरीके से पिरिमिडिन में पूछ लिया जाता है। अब एक न्यूक्लियोटाइड का जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से हो सकता है उसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखिए, एक न्यूक्लियोटाइड को बनाने के लिए सबसे पहले एक पेंटोज शुगर होती है। पेंटोज शुगर के अंदर 5 कार्बन होते हैं। इसके अंदर कितने? 5 कार्बन का स्ट्रक्चर है। First carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon और फिफ्थ यहाँ पे मौजूद होता है हमारा सी एच टू की फॉर्म में। तो ये फिफ्थ हो गया। यहाँ पे आप रिंग को बंद कर दीजिए। अब इसके फर्स्ट कार्बन की पोजीशन पे हमारा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से नाइट्रोजनस बेस लगा होता है। यहाँ पे जो बॉन्ड है वो होता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, और इस पोजीशन पे यहाँ पे कार्बन के ऊपर फॉस्फेट लगा होता है, और यहाँ पे जो बॉन्ड मौजूद होंगे उसे हम लोग कहते हैं फॉस्फोइस्टर बॉन्ड।
या कोवेलेंट बॉन्ड भी कह सकते हो इसे आप, कोवेलेंट बॉन्ड। तो इस तरीके से ये तीन चीजें मिलके, नाइट्रोजनस बेस, पेंटोज शुगर, इसको शुगर बैकबोन भी कहा जाता है क्योंकि मेन सेंट्रल पोजीशन पे यही होती है, अभी पता चल जाएगा किस तरीके से, और ये यहाँ पे फॉस्फेट लगा होता है। तो ये तो हमारा एक सिंपली न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर है। अब हम लोग अगर न्यूक्लियोटाइड को न्यूक्लियोसाइड से अलग करना चाहें तो किस तरीके से होगा, तो देखिए न्यूक्लियोटाइड में से आप फॉस्फेट को निकाल दीजिए तो जो बचता है उसे हम लोग न्यूक्लियोसाइड कहते हैं, that is called nucleoside. Phosphate को साइड कर दो यहां से, ये फॉस्फेट था इसको साइड कर दिया तो बचा क्या हमारा न्यूक्लियोसाइड, गॉट it. तो ये तो एक सिंपल सा स्ट्रक्चर है। अब यहां पे आरएनए और डीएनए में डिफरेंस कहां पे आता है, तो देखिए इस पेंटोज शुगर में जो डीएनए होता है, अगर डीएनए की बात करूं तो डीएनए के अंदर सेकंड पोजीशन पे या सेकंड कार्बन की पोजीशन पे हाइड्रोजन मौजूद होता है, और इसके कॉन्ट्रास्ट में अगर मैं आरएनए की बात करूं तो आरएनए में जो पेंटोज शुगर होगी वहां पे सेकंड पोजीशन पे हाइड्रोक्सिल मौजूद होगा, OH ग्रुप। अब ये जो OH ग्रुप होता है ये होता है रिएक्टिव, और जो चीज ज्यादा रिएक्टिव है it is very much liable to get degrade easily, ये बहुत जल्दी डिग्रेड हो सकती है क्योंकि इसकी रिएक्टिविटी डीएनए के मुकाबले ज़्यादा है। तो आपको पहला रीजन तो समझ में आ गया होगा कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल के तौर पे काम क्यों करता है। अब डीएनए में एक चीज और है, डीएनए में दो स्ट्रैंड्स होते हैं, आरएनए में होते हैं केवल एक स्ट्रैंड। तो आप ये बताइए, दो एक जगह, सिंगल स्ट्रैंड एक जगह, तो दोनों में से रिएक्ट, जो अगर मैं बात करूं स्टेबिलिटी की, तो दो स्ट्रैंड वाला हमारा ज़्यादा स्टेबल होगा, सिंगल स्ट्रैंड हमारा कम स्टेबल होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इसीलिए DNA chemically as well as structurally more stable होता है आरएनए से। That's why it work as genetic material. अभी बताऊंगा कि जेनेटिक मटेरियल अगर कोई भी सब्सटेंस अगर वो जेनेटिक मटेरियल के तौर पे अगर एक्ट करना चाहता है तो उसको कुछ क्राइटेरिया हैं जिनको फुलफिल करना चाहिए। सबसे पहला तो वहां पे क्या होना चाहिए कि वो अपना रेप्लिका तैयार कर सके, मतलब it should able to produce its replica, मतलब able to perform the replication process. तो डीएनए कैपेबल है रेप्लिकेशन करने में।
दूसरी कैरेक्टरिस्टिक उसकी ये होनी चाहिए कि उसको स्ट्रक्चरली केमिकली स्टेबल होना चाहिए, वहाँ पे स्लो रेट ऑफ चेंजेस होने चाहिए, मतलब वो अपने स्ट्रक्चर को जल्दी जल्दी फास्टली ना बदले। तो आरएनए तो बेचारा रिएक्टिव है, इसके, इसकी तो मजबूरी है, तो ये जल्दी जल्दी जो है रिएक्टिव होता है, अपने स्ट्रक्चरल चेंजेस लाता रहता है। तो इसीलिए तो वायरस के लिए वैक्सीन बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये जल्दी जल्दी फास्टर रेट पे अपने अंदर म्यूटेशन या चेंजेस कर सकता है। और last, it should able to express itself in Mendelian character, मतलब वो मेंडल की लॉ को भी फॉलो करे, तो वो ही हमारा जेनेटिक मटेरियल होगा। आ गई बात समझ में? तो ये तो एक बहुत बेसिक सी बात थी जो मुझे आपको बतानी थी। अब यहाँ पे बात करेंगे हम लोग कि पॉलीमराइजेशन किस तरीके से होता है, कि मतलब जो डीएनए की जो चेन है डबल हेलिक्स, वो किस तरीके से लगा होता है, मतलब जो एक न्यूक्लियोटाइड है वो दूसरे न्यूक्लियोटाइड से कौन सा बॉन्ड से फॉर्म, बॉन्ड से जो है वो अटैच रहता है, और दूसरे वाले जो हमारी दो चेन होंगी ना, एक चेन तो ऐसे होगी, दूसरी चेन इस तरफ होगी, तो उन दोनों के बीच में कैसे हमारा उसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, तो आओ उसे भी देख लेते हैं। आइए अब देख लेते हैं कि डीएनए का जो स्ट्रक्चर है उसमें पॉलीमराइजेशन किस तरीके से होगी, मतलब जो दोनों स्ट्रैंड्स होंगे वो किस तरीके से होते हैं। तो यहाँ पे एक सिंपल सा आपको क्या करना है, मैं पहले एक स्ट्रैंड बना रहा हूं आपके सामने और इसको ध्यान से समझिएगा। यहां पे इस तरफ लगा दे रहा हूं नाइट्रोजनस बेस के तौर पे, आप कोई भी ले लीजिए, एडेनिन लगा देता हूं मैं, फॉर एग्जांपल एडेनिन लगा दिया मैंने, और यहां पे हमारा ये सी एस टू पांचवा कार्बन और इसके ऊपर लगा हुआ है फॉस्फेट, गॉट इट। अब यहां पे क्या होता है कि अगर इसको पॉलीमराइजेशन करनी है, मतलब इसको एक न्यूक्लिक एसिड या डीएनए के स्ट्रक्चर को फॉर्म करना है, तो इसके थर्ड कार्बन से इसके फिफ्थ कार्बन तक एक बॉन्ड फॉर्म करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे फर्स्ट कार्बन है, ये सेकंड कार्बन, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon and this one is fifth carbon. अब इस फिफ्थ कार्बन के ऊपर क्या मौजूद है हमारा, फॉस्फेट। तो फॉस्फेट को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं ओपन करके स्ट्रक्चर को, तो इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है फॉस्फेट को। तो इस स्ट्रक्चर को मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, फॉस्फेट को ओपन करके लिख दे रहा हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ओ है, थोड़ा स्पेस कम रह गया। यहाँ पे एक बॉन्ड फॉर्म हो रहा है आपके सामने, यू कैन सी दैट, ये this one that is C O P O C, ये जो बॉन्ड बना है हमारा, इसी बॉन्ड को कहा जाता है phosphodiester bond. This bond is known as phosphodiester bond. अब देखो डीएनए को जब भी आप लिखते हो तो आपने पढ़ा भी होगा कि हम लोग हमेशा एक पोलैरिटी लिखते हैं। तो पोलैरिटी में जब भी लिखा जाता है कुछ इस तरीके से लिखा जाता है कि भाई 5 प्राइम, 3 प्राइम, 3 प्राइम, 5 प्राइम। तो ये जो 5 प्राइम है या 3 प्राइम है, इसका मतलब क्या है, इसे भी समझ लीजिए। देखिए जिस भी न्यूक्लियोटाइड में, मतलब ये जो हमारा न्यूक्लियोटाइड है उसकी जो चेन बनेगी उसमें जो भी कार्बन फ्री होगा और एंड की तरफ होगा उसको हम उसी प्राइम के नाम से जानने लग जाएँगे। जैसे यहाँ पे फिफ्थ कार्बन एंड की तरफ है, एंड की तरफ है, इसके ऊपर केवल फॉस्फेट लगा हुआ, ऊपर किसी से नहीं जुड़ा हुआ ये। तो ये 5 कार्बन जो है, फिफ्थ कार्बन है इसका, ये एंड की तरफ है, ठीक है, तो इसे हम लोग 5 प्राइम एंड कहेंगे। अब देखिए आप कहोगे कि ये 5 प्राइम एंड हो गया। अब देखिए इसका जो थर्ड कार्बन है, ये थर्ड कार्बन ऑक्यूपाइड है क्योंकि वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना रहा है दूसरे न्यूक्लियोटाइड के साथ। अब चूँकि ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना रहा है, देखिए इसका फिफ्थ कार्बन फिर ऑक्यूपाई हो गया। तो ऐसे ही आप 1 करोड़ न्यूक्लियोटाइड को भी लगाते चले जाइए, उसमें फिफ्थ कार्बन ऊपर, ऊपर वाले न्यूक्लियोटाइड के साथ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाने में बिजी होगा। लेकिन जो लास्ट भी 1 करोड़ भी लगा दो इसमें चेन, उसका थर्ड कार्बन हमेशा एंड की तरफ होगा, फ्री होगा। तो यहाँ पे जो ये थर्ड कार्बन एंड की तरफ आएगा, आप कितनी बड़ी चेन कर लीजिए उसमें हमेशा थर्ड कार्बन फ्री होगा, क्योंकि उसका फिफ्थ कार्बन ऊपर वाले के थर्ड कार्बन के साथ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड फॉर्म कर रहा होगा। इसे three two five phosphodiester bond भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये एंड की तरफ है, तो ये हो गया हमारा 3 प्राइम एंड। अब अपोजिट चेन भी होती है यहाँ पे, आप इसके नीचे और भी बना सकते हो, मैंने एक सिंपल सा स्ट्रक्चर बना के आपको समझा दिया है। अब यहाँ पे जो दूसरा स्ट्रक्चर होगा, जैसे ये एक स्ट्रैंड तैयार किया है, ऐसे एक और स्ट्रैंड होता है, क्योंकि डीएनए क्या है, डबल स्ट्रैंडेड। तो यहाँ पे जो दूसरा स्ट्रैंड तैयार करेंगे वो स्ट्रैंड एंटी पैरेलल होगा इसके। एंटी पैरेलल का मतलब क्या कि यहाँ पे जो रिंग है वो उल्टी लगी होगी इस तरीके से।
अब कहोगे रिंग लगी हुई है उल्टी, तो अब कैसे होगा? तो अभी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा, एक चारगाफ का नियम है या चारगाफ रूल कहते हैं उसे। उसमें क्या होता है कि जो एडेनिन है वो हमेशा थाइमीन के साथ कॉम्प्लीमेंटरिटी शो करता है और हमेशा थाइमीन के साथ जुड़ा होता है कितने, दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स की मदद से। यहां पे ये दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं जो इस एडेनिन और थाइमीन के बीच में बने होंगे, और इस तरफ यहां पे लगा होगा हमारा फॉस्फेट। आ रही है बात समझ में? यहां पे लगा हुआ है आपका थाइमीन जो नाइट्रोजनस बेस, और दूसरी तरफ लगा हुआ है हमारा फॉस्फेट। अब आपको क्या करना है, अब नंबरिंग कीजिए। देखिए, first carbon, second carbon, third carbon, this one is third carbon, fourth carbon, and यहां पे होगा फिफ्थ कार्बन हमारा, और इसके ऊपर लगा होगा फॉस्फेट। अब यहां पे आप देख सकते हो कि थर्ड कार्बन किसी के साथ यहां पे कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं कर रहा, तो ये जो हो गया ये थर्ड कार्बन फ्री हो गया, तो ये जो एंड की तरफ है ये एंड है, तो इसे थ्री प्राइम एंड कह देंगे। और अब ये जो फिफ्थ कार्बन होगा वो दूसरे वाले के थर्ड कार्बन के साथ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना रहा होगा। किस तरीके से, तो उसे भी समझिए। देखिए यहां पे ये मैंने आपका बना दिया स्ट्रक्चर। यहां पे जैसे मैंने एडेनिन और थाइमिन के बीच में किया, फॉर एग्जांपल मैं यहां पे ग्वानिन ले ले रहा हूं एक, और जैसे एडेनिन कॉम्प्लीमेंट्रिटी शो करता है थाइमिन के साथ, ऐसे ही हमारा ग्वानिन शो करता है विद द साइटोसिन। यहां पे दो हाइड्रोजन बॉन्ड है, ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। यहां पे तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे between the guanine and cytosine. और अब क्या होगा कि ये जो फॉस्फेट है इसको वैसे जैसे यहां पे मैंने ओपन करके लिखा था स्ट्रक्चर को, इसी तरीके से आप लिख दीजिए। ये थर्ड कार्बन, यहां पे ये first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, और यहां पे आपका फिफ्थ कार्बन सी एच टू, और इसके ऊपर लगा होगा आपका फिर से फॉस्फेट। तो आप देखिए यहां पे in this it is also forming a bond. यहां पे भी देखिए ये सी है, यहां पे ये कार्बन है, तो यहां पे फिर से बन गया।
क्या बन गया? फॉस्फोडाइस्टर, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। ओके, अब देखिए आप एक करोड़ फिर से न्यूक्लियोटाइड को यहाँ पे लगाते चले जाइए। जब भी इसका जो भी इसके बाद एक लाखवा भी न्यूक्लियोटाइड होगा, उसका थर्ड कार्बन पिछले वाले न्यूक्लियोटाइड के साथ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाने में बिजी होगा, ठीक है, वो वहाँ पे ऑक्यूपाइड है ऑलरेडी। लेकिन जो फिफ्थ कार्बन है ये हमेशा फ्री होगा। तो ये वाला जो कार्बन फ्री है ये एंड की तरफ है, ये एंड की तरफ है, तो जो एंड की तरफ है वो उसे हम लोग क्या कहेंगे? फाइव प्राइम एंड। तो इसीलिए देखिए पोलैरिटी क्या हो जाती है, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम और थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम, ठीक है। इसीलिए हमेशा हम लोग इनको पोलैरिटी को इस तरीके से लिखते हैं, five to three and three to five. यहाँ तक तो मेरे हिसाब से चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि डीएनए के अंदर किस तरीके से होता है। अब देखिए मैं चारगाफ रूल की बात कर रहा था, चारगाफ का जो नियम है उसे भी सुन लीजिए। चारगाफ ने कुछ ज्यादा कॉम्प्लेक्स चीज नहीं बताई थी। चारगाफ्स रूल, चारगाफ ने बताया था कि A upon T plus G upon C का जो सम होता है वो इक्वल टू वन होता है। मतलब कि जो हमारे एडेनिन है, जो नंबर ऑफ एडेनिन है, they are always equal to number of thymine and number of guanine are always equal to number of cytosine, and there will be two hydrogen bond between adenine and thymine. Adenine and thymine के बीच में हमारे दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं और ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे। तो इससे रिलेटेड एक बहुत इजी सा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, फॉर एग्जांपल क्वेश्चन वो देंगे कि एडेनिन जो है वो दिया हुआ है फॉर एग्जांपल ट्वेंटी परसेंट, कुछ भी ले लीजिए आप, ट्वेंटी फाइव कर लीजिए, ठीक है, एडेनिन ट्वेंटी फाइव है। Now they are asking what is the percentage of guanine, cytosine and thymine.
इनकी परसेंटेज आपसे पूछी गई, तो आप किस तरीके से निकालेंगे? देखिए, कॉम्प्लीमेंट्रिटी के हिसाब से number of adenine are always equal to number of thymine. तो अगर एडेनिन 25 है तो जो हमारे थाइमीन होंगे ये भी 25 होंगे। और किसी भी चीज का मैक्सिमम सम हमारा 100 होता है, 100% से ज्यादा तो कुछ नहीं हो सकता। आप लोग भी अगर स्कोर करोगे तो 100% ही मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो। तो यहाँ पे 100 मैक्सिमम है, तो आपको दो का पता चल गया, एडेनिन और thymine, that is 25 plus 25 is equal to 50। अब आपको 50 पता चल गया, आपको दो का पता करना है, तो 100 में से 50 को माइनस कर दीजिए, जो रिमेनिंग बचेगा दैट इज 50, और इसको आप डिवाइड कर दीजिए क्योंकि दो का पता करना है तो 2 से, तो आपका जो सम आएगा वो आएगा 25। तो यहाँ पे जो दोनों बचे वो भी क्या होंगे, 25 और 25। इसी तरीके से आप एडेनिन को या किसी को भी ऑल्टर करके इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, बहुत इजी है। अब ये तो एक बहुत बेसिक सी बात रही डीएनए के स्ट्रक्चर की। अब थोड़ी हिस्ट्री भी जान लेते हैं कि डीएनए की हिस्ट्री क्या है। अब हम लोग जान लेते हैं हिस्ट्री ऑफ डीएनए। देखिए, यहाँ पे सबसे पहले जो डीएनए को ऑब्जर्व किया था वो 1869 के अंदर किया गया था। तो उस समय एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था फ्रेडरिक मैशर। फ्रेडरिक मैशर ने, he was the first one to observe DNA inside the nucleus. तो व-, उस टाइम पे जो टर्म था वो डीएनए यूज नहीं किया जाता था, तो इन्होंने टर्म यूज किया था न्यूक्लिन। तो यहाँ पे क्या है, he observed DNA inside nucleus and called it nuclein. इन्होंने न्यूक्लिन टर्म यूज किया था। अब हुआ क्या, 1953 में हमारे दो साइंटिस्ट थे, देखिए एनसीईआरटी में हम दो साइंटिस्ट का नाम पढ़ते हैं, एक आपके James Watson and Francis Crick. इन दोनों ने डीएनए डबल हेलिकल मॉडल दिया था, लेकिन उसके पीछे की एक छोटी सी हिस्ट्री है। ऐसा था कि दो और साइंटिस्ट थे, हालाँकि ये दोनों के दोनों आपके बायोलॉजी के पर्सन नहीं थे, they are person of physics. उनका जो, जो इंटरेस्ट है समहाउ डेवलप हुआ और उन्होंने यहाँ पे डीएनए के स्ट्रक्चर को दिया। तो इसके पीछे जो काम करने का जो मेन रोल था वो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था Maurice, Maurice Wilkins, and second one was Rosalind, Rosalind Franklin. इन दोनों ने क्या किया था, म्यूरिस विल्किन और रोजालिंड फ्रैंकलिन ने, इन्होंने एक एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक होती है, उस एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी टेक्निक को यूज किया और यूज करने के बाद कुछ डेटा जनरेट किया और इसी डेटा को यूज किया था हमारे जो James Watson and Francis Crick ने। They utilized this data and give DNA double helical model.